परिमेय संख्याओं का संख्या रेखा पर निरूपण। आज की इस कक्षा में हम सीखेंगे कि परिमेय संख्याओं का संख्या रेखा पर किस तरह से निरूपण करते हैं। सबसे पहले हम पुनरावलोकन करते हैं। पहला, प्राकृत संख्याएँ। प्राकृत संख्याएँ ये कौन सी होती हैं? गिनती की संख्याएँ भी इसे कहते हैं। One two three four five six और अनंत तक। इसे हमने संख्या रेखा पर किस तरह से निरूपित किया था, आइए देखते हैं। सबसे पहले स्केल की सहायता से हमने क्या किया था, एक रेखा खींच खींचा था। आइए हम लोग बनाते हैं फिर से प्राकृत संख्या को संख्या रेखा पर निरूपित करेंगे कैसे, वो देखते हैं। अब बराबर बराबर दूरी पर हम बिंदु का निशान दे देते हैं। वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स, सेवन, एट और इसी तरह से ये अनंत की ओर चला जाएगा। तो ये हमारा तरीका था प्राकृत संख्याओं को संख्या रेखा पर निरूपित करने का। अब हम देखेंगे कि पूर्ण संख्याओं को किस तरह से निरूपित करते हैं। तो पूर्ण संख्याएँ कौन सी होती हैं? पूर्ण संख्याएँ प्राकृत संख्या में हम एक और संख्या मिला देते हैं तो पूर्ण संख्या बन जाती है और वह संख्या है शून्य। तो पूर्ण संख्याएँ हो गई शून्य, एक, दो, तीन, चार, पांच, डॉट डॉट डॉट। चलिए इसे भी हम निरूपित करते हैं संख्या रेखा पर। सबसे पहले हम रेखा खींचते हैं स्केल की सहायता से। अब बराबर बराबर दूरी पर हम इसमें बिंदु लगा देते हैं।
तो ये पहली जो बिंदु हुई जहाँ से स्टार्ट हो रही है हमारी पूर्ण संख्याएँ, वो है शून्य। ये one, two, three, four, five, six and so on, अर्थात ये अनंत तक जाएँगी। Minus three, minus two, minus one, शून्य, one, two, three, four, five, dot dot. अर्थात इसका शुरू भी नहीं मालूम है और इस ये अनंत तक जाती है। जीरो से जो छोटी वाली संख्याएँ हैं ये ऋणात्मक पूर्णांक है, और जीरो से जो बड़ी संख्याएँ हैं जो दाहिनी ओर है ये धनात्मक पूर्णांक है। तो आइए हम देखते हैं कि पूर्णांक को हम आ, किस तरह से संख्या रेखा पर निरूपित करते हैं। अब यहां बीच में हम इसे इस बिंदु को शून्य से निरूपित करते हैं, शून्य, और ये इधर तीर का निशान बना देते हैं। तीर हमें यह बताता है कि ये अनंत दूरी तक जाएगी, यह रेखा अनंत दूरी तक जाएगी। तो यहां शून्य हो गया, तो इसकी दाहिनी ओर जो हमने बिंदु दिया है बराबर बराबर दूरी पर, तो ये one, two, three, four, five, six and so on. और बाईं ओर minus one, minus two, minus three, minus four और सो ऑन, ऐसे ही चलता चला जाएगा। तो इस तरह से पूर्णांक को हम संख्या रेखा पर निरूपित करते हैं।
अभी तक हमने प्राकृत संख्याओं, पूर्ण संख्याओं एवं पूर्णांक को संख्या रेखा पर निरूपित करना सीख लिया है। अब हम परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर किस तरह से निरूपित करते हैं ये सीखेंगे। और इसके लिए हम एक उदाहरण लेते हैं, उदाहरण की सहायता से इसे सीखेंगे। संख्या रेखा पर दो बटे नौ, पाँच बटे नौ, माइनस एक बटे नौ, माइनस दो बटे नौ, माइनस पाँच बटे नौ और माइनस आठ बटे नौ को निरूपित करें। यह हमारा प्रश्न है। आइए देखें कैसे इसे निरूपित कर रहे हैं।
तो एक रेखा हम खींचते हैं सबसे पहले स्केल की सहायता से। अब इस पर बराबर बराबर दूरी से हम बिंदु लगाते हैं।
अब हम बीच के किसी बिंदु को शून्य से निरूपित करते हैं और हम देखते हैं कि दो बटा नौ और पाँच बटा नौ ये उचित भिन्न है, अर्थात ये शून्य और एक के बीच की कोई संख्या है। अतः शून्य से एक के बीच की जो दूरी है इसे हम नौ बराबर भागों में बांट देते हैं। ये हमने शून्य और एक के बीच को नौ बराबर भागों में बांट दिया। माइनस एक बटे नौ, माइनस दो बटे नौ, माइनस पाँच बटे नौ और माइनस आठ बटे नौ। ये भी शून्य और माइनस एक के बीच की कोई संख्या है। अतः बाईं ओर शून्य से माइनस एक के बीच को भी हम नौ बराबर भागों में बांट लेते हैं। अब हम शून्य और एक के बीच जो बिंदु हैं उन्हें हम निरूपित करते हैं। तो शून्य के दाहिनी ओर जो बिंदु है, पहली बिंदु है, यह होगी हमारी एक बटा नौ, इसके बाद दो बटा नौ, तीन बटा नौ, चार बटा नौ, पाँच बटा नौ, छः बटा नौ, सात बटा नौ, आठ बटा नौ और नौ बटा नौ अर्थात एक।
शून्य के बाईं ओर भी बिंदुओं को हम इसी तरह से निरूपित करेंगे। माइनस एक बटा नौ, माइनस दो बटा नौ, माइनस तीन बटे नौ, माइनस चार बटे नौ, माइनस पाँच बटे नौ, माइनस छः बटे नौ, माइनस सात बटे नौ, माइनस आठ बटे नौ और माइनस नौ बटे नौ, अर्थात माइनस एक। अब दोनों ओर तीर का निशान देना भूल गए थे, इसे हम दे देते हैं। दोनों ओर तीर का निशान यह बतलाता है कि यह संख्या रेखा दोनों ओर अनंत दूरी तक जाएगी। अब जो संख्याएँ हमें निरूपित करने के लिए दी गई हैं उन्हें हम संख्या रेखा पर रखेंगे और बाकी जो हमने संख्याएँ लिखी हैं इसे हम डिलीट कर दे रहे हैं। सभी संख्याओं को हमने इसलिए लिखा था वो आपको समझाने के लिए, लेकिन जब आप करेंगे आ, तो आप उन्हीं संख्याओं को लिखेंगे जिन्हें निरूपित करना है। तो जो निरूपित करना था उन्हें हम छोड़ के बाकी को डिलीट कर दे रहे हैं। दो बटे नौ, पाँच बटे नौ, ये इधर धनात्मक की ओर था शून्य से दाहिनी ओर, और इधर था माइनस एक बटा नौ, माइनस दो बटा नौ, माइनस पाँच बटे नौ और माइनस आठ बटे नौ। ये हमारा संख्या रेखा पर निरूपित हो गया।
हम एक और उदाहरण लेते हैं। ये दो नंबर हम इसे कहते हैं। संख्या रेखा पर माइनस सात बटे चार निरूपित करें। आइए इसे हम निरूपित करते हैं संख्या रेखा पर। तो पहले की तरह हम स्केल से सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करेंगे।
हम देखते हैं कि दी गई संख्या ऋणात्मक है, अर्थात यह शून्य से बाईं ओर होगी और हर में हम देखते हैं चार है। अतः शून्य और माइनस एक के बीच की दूरी को हम चार बराबर भागों में बांटेंगे। ये शून्य इधर है और इस साइड हमने माइनस एक को निरूपित किया। अब इन दोनों के बीच की जो दूरी है इसे देखिए चार बराबर भागों में हमने बांट दिया। तो पहला बिंदु हमारा क्या होगा? माइनस एक बटा चार, दूसरा माइनस दो बटा चार, तीसरा माइनस तीन बटा चार और चौथा माइनस चार बटे चार अर्थात माइनस एक होगा। तो इसी तरह से पांचवा माइनस पाँच बटे चार, इसके बाद माइनस छः बटे चार, माइनस सात बटे चार, माइनस आठ बटे चार और इसी तरह से होता जाएगा। ये तीर का निशान हमने छोड़ दिया था, इसे फिर से दे दे रहे हैं। अब जो संख्या हमें निरूपित करना था इसे संख्या रेखा पर हम छोड़ देंगे और बाकी को हम डिलीट कर देंगे। आशा है कि इन दो उदाहरणों से परिमेय संख्याओं को संख्या रेखा पर किस तरह से निरूपित किया जाता है यह आप सीख चुके होंगे।